अब यह बास्तु सांथी होता है दो कपूर का जो है दीबग जला है उसमें बत्ती नहीं होना चाहिए और घर के प्रतेक रूम में उसको भरान कगा है और उस समय जो है कुछ मंत्र ओमकार का उचारण करते रहें क्योंकि मंत्र इनर्जी है सकते है उड़ जा तो उसमें बास् तुलसी का पोधा लगाएं एक रामा और श्यामा होता है तो उससे भी वास्तु दो सांथ होता है आप घर से जब भी निकले हैं तो निकलते बगत तरहिना साइड में समी का पोधा लगाएं बहुत सारे निगेटी बुर्जा को दूर करता है तत्पस्चा जैसे सनी बार का दीन हो या मालिजे सोमाबती हमवस्या को मिर्च संजिब्ली योग कहा गया हो इस दिन यदि पीला सर्जो काला सर्जो दुनों को मिस्तरित कर दीजे और जैसे कि हम लोग काते हैं ऐसी मंदिर में जाके यदि पूजा करें वहां का जल लग जाएगा सिर में तो निगेटी भी नर्ची हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है करके देखें हम अपने जीवर में 17 साल से मिस्कार में हैं कम से कम तो 200 से उपर हम रुद्रा भी से करवाया होंगे अगर किसी का साधी का प्रॉबलम है आप जैदा नहीं परतीक मास यदि आप दूद में हल्दी डाल करके बीदि कोन जो है और इसान कोन बिल्कुल खाली होना चाहिए घर जब भी बनाएं तो खिरकी से खुली हवा प्रियाप्त आए और जाए आजकर तो लोग एसी डिसी बीसी लगा देते हैं घर की हवा अंदर में ही और बाहर की हवा बार ही तो इसे दम जैसे हुटने लगता है आजक कुसित होगा तो मन इस्तिर नहीं होगा आप जहां दो रोटी खाना है चार रोटी खा लेंगे भर रात नहीं नहीं आए तो अनिका भी प्रिक्षा करें यह सारे करके और सबसे बड़ा हमीशा प्रोजीटी बूर्जा मन जितना खूला होगा विचार जितनी खुली होगी विचार में जितने इधर उधर की कमी होगी उतना आप सुखी रा सकते हैं उतना प्रेमादमक सम्मंद रख सकता है बसरते सब सिर्फ बात ही है जयवास्तु